मैं शिवाई सात्यों, हर हर महाद्यों, हर घर महाद्यों, सात्यों, हर रोज की तरह देख लिजें कि आज भी मैं आप लोगों को एक ओरिजनल आद्भूत और एक अध्यात्मिक नर्बदेश्वर के दर्शन करवा रहा हूं जीहां सात्यों, यह 12 इंची के नर्बदेश्वर शिवलिंग है, इस शिवलिंग में वास्तविक में एक आत्मेता और एका ग्रता का अनुभव होता है जीहां सात्यों, वैसे तो आप भी दर्शन कर रहे हों, तो आप भी देख रहे होंगे, वाके में जो शिवलिंग है, वो पूरा 12 इंची के शिवलिंग है, वो पूरा भूरा कलर है जीहां, देख लिजे, सभी प्रकार की आखरतियां इस शिवलिंग के उपर है, और इन शिवलिंग के उपर देख लिजे, कि किस प्रकार से एक पिले कलर में शिवलिंग आकार बना हुआ है, जो कि नेचुरल है जीहां मित्रो, देख लिजे, कितनी सुन्दर आकार में शिव रूपी एक आकार प्राकतिक रूप से बना हुआ है, और उनी के अंदर देख लिजे, कि किस प्रकार से बिंदुए बनीवी है साथियों, इस प्रकार के जो शिवलिंग होते हैं, वो बहुत ही दर्चनी होते हैं, अध्यात्मिक होते हैं साथियों, कहते हैं कि जो लिंग आकार होता है, वो जो प्राकतिक रूप से लिंग आकार होता है, उन पर शिव जी की विशेज क्रिपा होती है हां सातियों जैसे हमने यह जो पासान जो आप देख रहे हो मान अर्वदाजी से निकाला हुआ यह पासान पुरा चौदा इंच का था चौदा इंच को उसको काट विट कर साप सपय करके उनको देख लिजे कि हमने उनकी जो उनका आकार बचा है वह 12.12 इंच का सम्थिंग रहा है और इनको हमने आकार सीवलिंग का दिया है लेकिन यह जो मैं बिंदू की बात कर रहा हूं जो केंद्र पर जो केंद्र बिंदू है केंद्र बिंदू एक प्राकतिक रूपति बनी वहीं धेख लिए प्राकति रूपति इनको इन पर आकरश्य फोगान लुझ Evans कर आगना ज Ama की ने मंदिर यह वे तो आपको एकाय करता कि बहुत आपसकता होती वाट इस प्रकार के श्ञाम ऑगर आपको दर्शन करने आपके मंदिर की मंदिरों में आसपास की मंदिरों में मिल जाते हैं तो आपको वाकवि में बड़ा ही एकाक्रता और संती का अनुभव होगा जिहां सातियों 12 इंची के शिवलिंग हैं इनको आगर आप अपने आसपास या अपने नजदी की किसी भी मंदिर में इस्तापित करना चाहते हो हमसे कॉंटेक्ट करना हमारा कॉंटेक्ट नमर है 843-544-0836 हर हर महादेव हर घर महादेव ओम नमर शिवाय सातियों अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे इस चैनल को लाइब कर दे सब्सक्राइब कर दे या शेयर कर दे आपके लाइब के सब्सक्राइब से आपका खुज भी नहीं विगड़ेगा लेकिन एक बात यह जरूर है कि आपके इस मित्र का सहयोग जरूर हो जाएगा इसी भावना के साथ में मेरी वाणी को गुराम देता हूं हर हर महादेव हर घर महादेव ओम नमस्षिवाई सात्यों